ओम श्री विष्णवे नमः। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में आप भगवान विष्णु की कुछ पौराणिक कथाएं सुनने वाले हैं। अगर आपने इससे पहले इन कथाओं को सुना है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। आपने बद्रीनाथ के बारे में तो जरूर जाना होगा। ये वो जगह है जहां पर भगवान शिव और देवी पार्वती रहते थे। ये उनका घर था। एक दिन नारायण यानी कि भगवान विष्णु के पास देवर्षि नारद गए और कहने लगे कि नारायण नारायण, हे प्रभु, आप तो मानवता के लिए एक बहुत ही बुरी मिसाल पेश कर रहे हैं, क्योंकि आप हर समय शेषनाग के ऊपर लेटे ही रहते हैं। आपकी पत्नी लक्ष्मी जी हमेशा आपकी सेवा में लगी रहती है और आपको खूब लाड़ प्यार करती रहती है। इस ग्रह के अन्य प्राणियों के लिए तो आप अच्छी मिसाल नहीं बन पा रहे। इसलिए हे प्रभु, आपको सृष्टि के सभी जीवों के लिए कुछ तो अर्थपूर्ण कार्य करने चाहिए। इस आलोचना से बचने और साथ ही अपने उत्थान के लिए अक्सर भगवान को भी ऐसा करना पड़ता है। तब भगवान विष्णु तप और साधना करने के लिए सही स्थान की तलाश में नीचे हिमालय तक आए। वहां उन्हें मिला बद्रीनाथ, एक अच्छा सा छोटा सा घर जहां सब कुछ वैसा ही था जैसा उन्होंने सोचा था। भगवान श्री हरि ने सोचा कि साधना करने के लिए तो इससे अच्छी जगह और कोई हो ही नहीं सकती। तो वह उस घर के अंदर गए। घुसते ही उन्हें पता चला कि ये तो भगवान शिव का निवास है, और अगर भगवान शिव को इस बारे में पता चला तब तो भगवान शिव के क्रोध का शिकार उन्हें बनना ही पड़ेगा। अगर भगवान शिव को क्रोध आ गया तब तो वह क्रोध में आपका ही नहीं अपना खुद का भी गला काट सकते हैं। ऐसे में भगवान श्री हरि ने खुद को एक छोटे से बच्चे के रूप में बदल लिया और ठीक घर के सामने बैठ गए। उस वक्त भगवान शिव और देवी पार्वती बाहर कहीं भ्रमण करने के लिए गए थे। जब वे वापस लौटे तो उन्होंने देखा कि एक छोटा सा बच्चा दरवाजे पर बैठा हुआ जोर जोर से रो रहा है। देवी पार्वती को उस छोटे से बालक पर दया आ गई। उन्होंने उस बालक को उठाने की कोशिश की, तभी भगवान शिव ने उन्हें रोकते हुए कहा कि देवी, इस बच्चे को मत छूना। एक तो वो नन्हा सा बालक ऊपर से रो रहा था। तो देवी पार्वती ने भोलेनाथ से कहा, हे भोलेनाथ, आप कितने क्रूर हैं, कैसी नासमझी की बातें कर रहे हैं। मैं तो इस बच्चे को उठाने जा रही हूँ, देखिए तो कैसे रो रहा है। तो भगवान शिव कहने लगे, देवी, जो कुछ भी तुम देख रही हो उस पर भरोसा मत करो। मैं कह रहा हूं ना, इस बच्चे को छूना मत। लेकिन बच्चे के लिए देवी पार्वती के मन में बहुत करुणा आ गई और उन्होंने भगवान शिव की बातों को अनसुना कर दिया। उन्होंने कहा कि हे प्रभु, आप जो कुछ भी कहें मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं इस बच्चे को रोते हुए नहीं देख सकती, मैं इस बच्चे को जरूर उठाऊंगी। और ऐसा कहकर देवी पार्वती ने उस बच्चे को उठाकर अपनी गोद में रख लिया। बच्चा देवी की गोद में आराम से था और शिवजी की तरफ बहुत ही प्रसन्न होकर देख रहा था। भगवान शिव इसका नतीजा जानते थे, लेकिन करें भी तो क्या करें। इसलिए उन्होंने कहा कि देवी ठीक है, चलो देखते हैं अब आगे क्या होता है।
देवी ने बच्चे को खिला पिलाकर शांत कर दिया और वहीं घर पर छोड़कर खुद भगवान शिव के साथ गर्म पानी से स्नान करने के लिए बाहर चली गई। वहां पर गर्म पानी के कुंड है, उसी कुंड में स्नान करने के लिए शिव पार्वती चले गए। स्नान के बाद जब वापस लौट कर आए तो देखा कि उनका घर तो अंदर से बंद था और इस बारे में भगवान शिव तो पहले से ही जानते थे। शिव जानते थे कि अब खेल शुरू हो गया है। उधर देवी पार्वती बड़ी हैरान थी कि आखिरकार दरवाजा अंदर से बंद किसने किया। तो भगवान शिव कहने लगे, देवी देखो, मैंने कहा था ना इस बच्चे को उठाना मत, और तुम बच्चे को घर के अंदर ले आई, अब उसने अंदर से दरवाजा बंद कर लिया है। तो देवी कहने लगी, हे भोलेनाथ, अब हम क्या करें? अब भगवान शिव के पास एकमात्र विकल्प था, एक विकल्प वो जो कि उनके सामने है, या तो उस बालक को जलाकर क्रोध से भस्म कर दे और दूसरा या तो वो खुद उस जगह को छोड़कर वहां से चले जाएं और कोई दूसरा घर ढूंढे। तब भोलेनाथ ने कहा, चलो यहां से कहीं और चलते हैं, क्योंकि यहाँ तो तुम्हारा ये प्यारा बच्चा है, इसलिए मैं इसे छू भी नहीं सकता और अब मैं कुछ कर भी नहीं सकता, इसलिए हमें यहाँ से जाना ही होगा। इस तरह भगवान शिव और देवी पार्वती को अवैध तरीके से वहां से निष्कासित कर दिया गया और वे दूसरी जगह तलाश करने के लिए पैदल ही निकल पड़े। दरअसल बद्रीनाथ और केदारनाथ के बीच एक चोटी से दूसरी चोटी के बीच सिर्फ 10 किलोमीटर की दूरी है। आखिरकार में वह केदारनाथ में बस गए और इस तरह भगवान शिव ने अपना खुद का घर खो दिया। अब आप जान सकते हैं कि बद्रीनाथ धाम पहले भगवान शिव का धाम हुआ करता था, लेकिन इस प्रकार से वहां पर अब भगवान श्री हरि का धाम है और भगवान शिव केदारनाथ में वास करते हैं। हम सभी अपने अपने आराध्य देवी देवता को प्रसन्न करने के लिए वो सब काम करते हैं जिनसे हमारे इष्ट देवी देवता प्रसन्न हो सके, लेकिन कई बार भगवान को भी ये सब करना पड़ता है। भगवान शिव की पूजा देवता और राक्षस, देव और असुर, श्रेष्ठ और अधम सभी प्रकार के लोग करते हैं। हर किसी के लिए वो महादेव हैं, भोलेनाथ हैं। तो भगवान विष्णु भी भगवान शिव की पूजा करते थे। ये कहानी भगवान विष्णु की शिव भक्ति की कहानी है। बहुत सुंदर कहानी है, आपको सुनने में भी आनंद आएगा। एक बार भगवान विष्णु ने भगवान शिव को वचन दिया कि वे उन्हें 108 कमल अर्पित करेंगे। वे कमल के फूलों की तलाश में गए तो पूरे संसार में खोजने के बाद भी उन्हें सिर्फ कमल के 107 फूल ही मिले, एक फूल कम था। आकर उन्होंने ये सारे फूल भगवान शिव के सामने रख दिए। भगवान शिव ने अपनी आंखें नहीं खोली, वो सिर्फ मुस्कुराए, क्योंकि एक कमल का फूल जो कम था।
तब भगवान विष्णु ने कहा, मुझे कमल नयन कहा जाता है प्रभु, जिसका अर्थ होता है कमल के फूलों की तरह आंखों वाला। हे भगवान, मेरी आंखें किसी कमल की तरह सुंदर हैं, तो फिर मैं अपनी एक आंख आपको समर्पित करता हूँ। ऐसा कहते ही जैसे ही भगवान विष्णु अपनी एक आंख निकालने को तैयार हुए, तभी भगवान शिव प्रकट होकर कहने लगे, हे विष्णु, तुम्हारे सामने इस संसार में कोई दूसरा मेरा भक्त नहीं है। और तब भगवान शिव ने प्रसन्न होकर भगवान विष्णु को सुदर्शन चक्र प्रदान किया और श्री हरि ने इसी सुदर्शन चक्र की सहायता से दैत्यों का संहार कर देवता गणों को सुख प्रदान किया। एक और पौराणिक कथा के अनुसार एक समय की बात है जब ऋषि मुनियों ने ये जानने का निर्णय लिया कि त्रिदेवों यानी कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश में सर्वश्रेष्ठ कौन है। इस बात का पता लगाने की जिम्मेदारी ऋषि भृगु को दी गई। ऋषि भृगु इस बात का पता लगाने के लिए सबसे पहले ब्रह्मलोक गए और वहां पहुंचकर ब्रह्मदेव की परीक्षा लेने लगे। उन्होंने सीधे क्रोध में पूछा, आपने मुझे प्रणाम क्यों नहीं किया? ये सुनते ही ब्रह्मदेव को क्रोध आ गया। उन्होंने क्रोधित होकर पूछा, क्या एक पुत्र अपने पिता से श्रेष्ठ हो गया है जो उसे मुझे प्रणाम करना होगा? ये सुनने के बाद भृगु ऋषि उनसे कहने लगे कि मैं तो आपकी परीक्षा ले रहा था और आप मुझ पर ही क्रोधित हो गए। ऐसा कहकर भृगु ऋषि वहां से सीधे कैलाश चले गए। वहां जाकर उन्होंने नंदी से कहा कि मुझे भगवान शिव से मिलना है। तो नंदी ने ऋषि को जवाब देते हुए कहा कि मैं भगवान शिव का ध्यान भंग नहीं कर सकता, ऐसा करने पर भोलेनाथ क्रोधित हो जाएंगे। नंदी का जवाब सुनकर भृगु ऋषि खुद ही भगवान शिव के पास पहुंचे और उनकी तपस्या को भंग कर दिया। शिव जी का ध्यान भंग होने पर वे भी क्रोधित होते हुए भृगु ऋषि को भस्म करने की बात कहने लगे। तभी माता पार्वती उन्हें रोकती हैं और ऋषि मुनि को क्षमा करने की प्रार्थना करती हैं। भगवान शिव को इस प्रकार क्रोधित हुआ देखकर भृगु ऋषि कैलाश से सीधे वैकुंठ लोक को आ जाते हैं। वहां वे देखते हैं कि भगवान विष्णु आराम कर रहे हैं और माता लक्ष्मी उनके पैर दबा रही हैं। उसी वक्त भृगु ऋषि सीधे भगवान विष्णु की छाती पर पैर से प्रहार कर देते हैं। इस प्रहार से भगवान विष्णु की आंख खुल गई और उन्होंने भृगु ऋषि से बड़े प्यार से पूछा, हे ऋषिवर, मेरे कठोर शरीर से कहीं आपके कोमल पैर को चोट तो नहीं लगी? अगर लगी होगी तो मुझे क्षमा कर दीजिएगा। ये सुनते ही भृगु ऋषि प्रसन्न हो गए और समझ गए कि भगवान विष्णु ही त्रिदेवों में सर्वश्रेष्ठ हैं। ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।